ओके तो हे गाइज विलकम बैक टू दी चैनल नाशनल क्रिकेट अकाडमी को आप लोग अच्छे से जानते होंगे जो कि बैंकलूरु में लोकेटेड है और आपको ये भी पता होगा नाशनल क्रिकेट अकाडमी के कोई भी डारेक्ट ट्राइल्स नहीं होते डारेक्ट अकाडमी में इंडियन प्लेयर्स और बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर्स प्रैक्टिस करते हैं राहुल ड्रविड वीवियस लक्षमान और भी बहतरीन कोचेज वहाँ पे ट्रेनिंग देते हैं और दे चुके हैं नैशनल क्रिकेट अकाडमी में ऐसे डारेक्ट किसी का भी अड्मिशन नहीं होता उधर अलग क्रेटेडिया होता है स्टेट लिवल पर आपको अच्छे से परफॉर्मेंस करना होता है फिर आपको एंसे के तरफ से खुद कॉल आता है कोई भी डिरेक्ट ट्रायल्स नहीं होते कोई भी डिरेक्ट अड्मिशन नहीं होता तो आज कल क्या चल रहा है NCA के नाम से फ्रॉड चल रहा है आप लोगों ने बहुत सार अड्वर्टीजमेंट देखा होगा YouTube पे Instagram पे और भी बहुत सारे प्लाटफॉर्म पे तो आप लोगों को बच के रहना है क्या हो रहा है National Cricket Academy के नाम से डिरेक्ट अड्मिशन चलाए जा रहे है बोल रहे हैं आपको डिरेक्ट अड्मिशन मिल चाएगा रेजिट्रेशन करा लो और रेजिट्रेशन फीज कितनी मांग रहा है पता है तीन हजार रुपे आप लोगों को नहीं देना है देख लो आप लोग नमबर इस नमबर से अगर आप लोगों को कोई भी मेसेज आए वटसब पे कॉल आए आप लोगों को बिलिव नहीं करना समझ जाना आप लोग फ्रॉड है ट्राइल्स करवा रहे हैं ओल ओवर इंडिया में लेकिन पता है लोकेशन ही नहीं दे रहे हैं बोल रहे हैं पहले रेस्टेशन करो और बाद में बहुत बाद में जाके ट्राइल डेट्स अनाउंस करेंगे लेकिन कभी उनका trial dates announce ही नहीं होगा नहीं वो कोई trial date announce करेंगे नहीं कोई trial venue announce करेंगे आप लोगों के साथ fraud करा जा रहा है बहुत सारे players fraud में fuss भी चुके हैं हमें continuous whatsapp पे, instagram पे और youtube channel के comment section में messages आ रहे हैं तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के लिए video बनाया जाए तो आप लोग इस प्रकार के fraud से बच के रहो National Cricket Academy के ना ही direct admission होते हैं ना ही कोई trials होते हैं trials के नाम से ये लोग 1000, 2000, 5000, 10,000 ना जाने कितने लोगों को लूट चुके हैं 10,000, 12,000 कितने रुपे ये लोग demand करते हैं आप लोगों को इनके back away में नहीं आना National Cricket Academy में यूँ ही किसी का भी admission नहीं हो जाता बहुत लंबा process रहता है और बहुत मुश्किल process रहता है मैं आपको उदादू पहले आपको district level पे खेलना रहता है उसके बाद divisional levels होते हैं zonal levels होते हैं state level पे आप लोग अच्छा करोगे तो ही कहीं जाके opportunity मिलता है तो आपको direct NCA से call आ जाएगा ऐसे कोई भी आप लोग 3000 रुपे दे दो 4000 रुपे दे दो ऐसे कभी भी admission नहीं होता NCA में आपको बिलकुल free of cost call करके बुलाया जाता है free of cost आपका admission होगा कोई भी fees आप से नहीं ली जाएगी और हाँ guys NCA के नाम पे जो fraud कर रहे हैं उन्होंने तो एक professional website भी बना लिया है जहाँ पर ये बहुत अच्छे तरीके से सब कुछ को represent कर रहे हैं और पता है player से registration करवा रहे हैं पैसे आट रहे हैं बहुत मोटा पैसा बना रहे हैं लेकिन आप लोग मत परना इस चक्र में ये रहा website link इस website पे आप लोग कभी भी जाके registration मत कर देना बूल से भी और पता है guys ये लोग website पे क्या show कर रहे हैं Top Cricket Academy का name इन्होंने list कर रहा है और मान लो मैं Kolkata से हूँ तो इन्होंने क्या कर रहा है Kolkata Top Cricket Academy का name list कर दिया और बोल रहे हैं आप लोग जल्दी से registration करा लो आपको मौका मिलेगा Kolkata के Top Cricket Academy में admission पाने का मौका जो की collaborate कर रही है NCA के साथ तो आप लोग इस fraud के चक्कर में मत पनना NCA की सिर्फ एक academy है जो की Bangaluru में है तो मैंने तीन scams के बारे में आपको बता दिया नहीं Cricket Academy का ये official website है एकदम fake website है नहीं इनका ये official contact number है नहीं इनके trials होते है और नहीं आपको NCA में direct admission मिलता है बिल्कुल fraud कर रहे हैं ये लोग पता नहीं ये कौन लोग हैं लेकिन आपको इनके बहकावे में नहीं आना अगर आपके साथ भी किसी प्रकार का fraud हुआ तो आप लोग comment section में बताओ उस fraud को definitely हम अपने channel पे expose करेंगे आप लोग अपना साथ बनाए रखे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें थैंक यू गाइज